BOLTA BIHAR NEWS MEDIA में आपका स्वागत है। शहीद ए आजम भगत सिंह, राजगुरू और सुखदेव को एआईएसएफ छात्र संगठन द्वारा याद कर श्रद्धांजलि अर्पित किया गया। एआईएसएफ मंसूरचक अंचल के द्वारा रामचंद्र पासवान स्मृति भवनफाटक चौक मंसूरचक शहीद ए आजम भगत सिंह, राजगुरू एवं सुखदेव के शहादत दिवस पर उनके तैलचित्र पर माल्यार्पण एवं पुष्पांजलि अर्पित कर श्रद्धांजलि दी गई। इस श्रद्धांजलि सभा की अध्यक्षता एआईएसएफ के अंचल कोषाध्यक्ष रघुनंदन कुमार ने किया तथा संचालन शाह प्रवीण कुमार ने किया। वहीं इस सभा को संबोधित करते हुए एआईएसएफ जिला उपाध्यक्ष मनीष कुमार विश्वास ने कहा कि आज वो दिन है जो कभी भी भुलाया नहीं जा सकता, क्योंकि आज ही के दिन हमारे देश के तीन क्रांतिकारी साथियों ने शहादत दी थी, जिसके बदौलत आज हम सभी उन्हें याद कर रहे हैं। आज ही के दिन शहीद ए आजम भगत सिंह, राजगुरू और सुखदेव को अंग्रेजों द्वारा फांसी दे दी गई थी, वो भी समय पहले। आज हम लोगों को भगतसिंह के सपनों का देश बनाना होगा और उनके बताए गए रास्ते पर चलना होगा, तब जाकर भगतसिंह का सच्चा श्रद्धांजलि होगा। भगतसिंह को आज़ाद भारत की सपना देख रहा था, वह आज भी अधूरा है। आज समय ऐसा आ गया है, पढ़े लिखे युवा पीढ़ी बेरोजगारी की आड़ में सड़क पर दर दर भटक कर घूम रहे हैं। योग्यता के आधार पर नौजवानों को रोजगार उपलब्ध नहीं हो रहा है। सभी लोगों को जाति, धर्म और मजहब के नाम पर हमेशा लड़ाया जा रहा है। लेकिन भगतसिंह का सपना था हम लोग एक साथ रहे, लेकिन आज कुछ लोगों द्वारा हम लोगों को आपस में बांटने का काम किया जा रहा है। आज इस श्रद्धांजलि सभा में हम लोगों को संकल्प लेना चाहिए और उनके बताए गए रास्ते पर संघर्ष करना होगा, ताकि हमारे समाज के अंदर सामाजिक सौहार्द को कोई भी बिगाड़ने ने का कामयाब न कर सके। इस मौके पर रमन रजक, बबलू कुमार, प्रवीण कुमार, रघुनंदन कुमार, आनंद मोहन, कन्हैया कुमार, सचिन कुमार आदि मौजूद थे। मंसूरचक से अमित कुमार की रिपोर्ट।